Hello everyone, my name is doctor Shipra. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel learnwithdrshipra पर। आज का हमारा टॉपिक है Ascites, जिसे हम लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं जलोदर। जलोदर बेसिकली क्या होता है, जब किसी व्यक्ति के पेट में पानी या एबनॉर्मल फ्लूइड बढ़ जाता है उसे हम बोलते हैं जलोदर। ठीक है, हम मेडिकल टर्मिनोलॉजी में समझेंगे अब इसे। जब किसी व्यक्ति की peritoneal cavity में, peritoneal cavity क्या होता है, जिसमें हमारे जितने भी एब्डोमिनल ऑर्गन हैं वो सुरक्षित रहते हैं, that is peritoneal cavity, जिसे वो कवर करके रहते हैं। जब इस peritoneal cavity के अंदर एबनॉर्मल फ्लूइड या पानी की मात्रा बढ़ जाती है तो उसे हम बोलते हैं Ascites की कंडीशन। Ascites बेसिकली किस में ज़्यादा होता है, जो व्यक्ति लीवर डिजीज से सफ़र कर रहे हैं, जिनको लीवर Cirrhosis है या जिनका लीवर प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहा है, ऐसे 80% व्यक्तियों में Ascites की कंडीशन हमें देखने को मिलती है। अब टाइप ऑफ Ascites की मैं बात करूँ तो Ascites की हम तीन ग्रेड्स में डिवाइड करते हैं, grade 1, 2 एंड 3 ग्रेड। और इनको जो डिवाइड किया हुआ है वो हम फ्लूइड के लेवल के अकॉर्डिंग या फ्लूइड की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग हम डिवाइड करते हैं। अगर किसी व्यक्ति में अप टू 150 ml ही फ्लूइड है एब्डोमिनल कैविटी में, peritoneal cavity में, उस कंडीशन में हम उसे Grade 1 या Mild की कंडीशन में डालेंगे और ये हमें विजिबली नहीं पता चलता है, ये हमें ultrasound या CT स्कैन कराने पर ही पता चलेगा। सेकंड होता है Grade 2। Grade 2 यदि किसी व्यक्ति में 1.5 से 2 लीटर तक peritoneal cavity में फ्लूइड है, उसे हम डिटेक्ट कर सकते हैं कैसे, फ्लैंक में bulging दिखेगी प्लस shifting dullness मिलेगी। Shifting dullness का क्या मतलब है, अगर व्यक्ति सीधा लेटा हुआ है, अगर वो करवट बदलेगा तो उसका जो फ्लूइड है वो भी करवट के साथ में इस तरीके से शिफ्ट हो जाएगा, that is shifting dullness. Grade 3 होगा अगर 2 लीटर या 2000 ml से भी ज़्यादा फ्लूइड है, उसे हम Grade 3 बोलेंगे। ऐसे पेशेंट्स को हम विजिबली पता कर सकते हैं, प्लस ऐसे पेशेंट्स में हमें fluid thrill test पॉजिटिव मिलेगा। What is fluid thrill test? ऐसे व्यक्ति को आप सीधा सुपाइन पोजीशन में लिटा दीजिए, एक पेट के एक तरफ आप हाथ लगाइए, दूसरी तरफ से आप इस तरीके से जब करेंगे तो वो फ्लूइड की एक जो वेव्स होती है वो इस तरीके से बन के जाएगी और दूसरे हैंड की तरफ आपको फील होगी। That is fluid thrill test या fluid wave test. ये हमें किस में मिलेगा, ये हमें ग्रेड, Grade 3 के पेशेंट्स में देखने को मिलेगा। अब क्लासिफिकेशन ऑफ Ascites वो हमने किया फ्लूइड की मात्रा पे। अब हम फ्लूइड अगर क्लियर है तो उसे हम बोलेंगे ट्रांसडुएट, अगर फ्लूइड, अ, इन्फेक्टेड है या उसमें काइल्स है, हिम, अ, ब्लड है या कुछ भी प्रेजेंट है, उसे हम बोलेंगे एक्सुडेट। तो ट्रांसडुएट और एक्सुडेट दो कंडीशंस में हम डिवाइड करते हैं। यहाँ आप सिर्फ इतना समझिए कि ट्रांसडुएट अगर फ्लूइड होगा तो उसमें एस डबल ए जी की जो वैल्यू है वो 1.1 से ज़्यादा होगी और एक्सुडेट में 1.1 से कम होगी। दूसरी चीज़, प्रोटीन जो होगा ट्रांसडुएट में 2.5 ग्राम पर डीएल से कम होगा, जबकि एक्सुडेट में प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होगी। वो आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि क्लियर फ्लूइड होगा उसमें प्रोटीन की मात्रा कम होगी, अगर उसमें पस है, ब्लड है या काइल है, उसमें प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होगी।
अब जो मैं बता रही थी एस डब्ल्यू जी, ये क्या होता है? ये होता है serum ascites albumin gradient. What is that? Serum ascites albumin gradient. अब ये हाई हमें मिलेगा तो क्या होगा? ट्रांसडुएट होगा। अगर इसका वैल्यू लो होगा तो एक्सुडेट होगा। अब किस किस कंडीशन में आपको ट्रांसडुएट मिलेगा और किस कंडीशन में आपको एक्सुडेट मिलेगा वो आप यहाँ पे देखिए। अगर कोई व्यक्ति Cirrhosis है, किसी व्यक्ति को Cirrhosis है, लीवर Cirrhosis है, बहुत ज़्यादा अल्कोहल ले रहा है, वायरल है या क्रिप्टोजेनिक है, उस कंडीशन में आपको जो एस डब्ल्यू जी का वैल्यू जो है, साक का जो वैल्यू है वो आपको हाई मिलेगा। हार्ट फेलियर के कंडीशंस में थ्री परसेंट ऐसे केसेस होते हैं जिसमें आपको ट्रांसडुएट फ्लूइड मिल सकता है। कॉन्स्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस हो गया, क्वाशियोरकर डिजीज हो गया या हिपैटिक वेनस अकल्जन्स हो गया, इन सब जिसमें हम बर्ड चेरी सिंड्रोम भी आता है जो हम लीवर में पढ़ चुके हैं, इन सब कंडीशंस में क्या होता है, इन सब कंडीशंस में आपको देखने को मिलेगा इसका वैल्यू हाई। जबकि कैंसर के जो पेशेंट्स हो गए टेन परसेंट, उनमें जो वैल्यू कम देखने को मिलेगा। कोई इन्फेक्शन है, ट्यूबरक्लोसिस है, पेनक्रेटाइटिस है, सीरोसाइटिस है, हेरिडेटरी एंजियोडिमा है या नेफ्रोटिक सिंड्रोम है, इन सब कंडीशंस में क्या होगा, एस डब्ल्यू जी या सैक की वैल्यू जो होगी वो कम होगी और इस कंडीशन में जो फ्लूइड अक्यूमुलेट होगा that is exudate fluid. अब इसके symptoms की हम बात करें कि Ascites के पेशेंट है, अगर किसी को Ascites है तो उसको क्या symptoms देखने को मिलेंगे? Mild कंडीशन में कोई भी symptoms देखने को नहीं मिलेंगे। जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ, अगर डेढ़ सौ एम एल तक फ्लूइड का अक्यूमुलेशन है तो कोई symptoms नहीं आएंगे। ऐसे पेशेंट्स को सिर्फ यूएसजी और CT स्कैन के द्वारा हम डायग्नोस कर सकते हैं कि उसमें फ्लूइड का मात्रा है। बट कभी-कभी क्या होता है, सीवियर Ascites की कंडीशन में हमें रेस्पिरेटरी सिंड्रोम देखने को, respiratory जो embarrassment होती है वो देखने को हमें मिलती है। Gradual distension मिलेगा। देखिए, पानी ऐसा तो है नहीं है कि आज व्यक्ति सोया था, एकदम हेल्दी था और एकदम से उसके पेट में दो लीटर पानी आ गया, ऐसा कभी नहीं होगा। उसमें जो अक्यूमुलेशन है वो धीरे-धीरे बढ़ेगा, मतलब Gradual distension मिलेगा, पहले छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा, इस तरीके से जो एब्डोमेन का डिस्टेंशन है वो हमें धीरे-धीरे ग्रेजुअली मिलेगा। Progressive abdominal heaviness and pressure feel होगा। जैसे कि मैंने बताया Gradual distension होगा, उसी अकॉर्डिंग जो एब्डोमिनल हैवीनेस है, अगर सौ एम एल फ्लूइड है तो उसका जो हैवीनेस होगा वो अलग होगा, डेढ़ सौ पे अलग, दो सौ पे अलग, एक लीटर पे अलग, दो लीटर पे अलग। जैसे जैसे फ्लूइड की मात्रा बढ़ती जाएगी उसी तरीके से pressure जो एब्डोमिनल ऑर्गन्स पे है वो बढ़ेगा और उसी के अकॉर्डिंग हमें हैवीनेस फील होती है। Shortness of breath मिलेगी, अगर फ्लूइड का अक्यूमुलेशन ज़्यादा है तो लंग्स पे भी इफेक्ट पड़ेगा और Shortness of breath देखने को मिलेगी। और स्पॉन्टेनियस बैक्टीरियल पेरिटोनाइटिस के चांसेस बढ़ सकते हैं। अगर जो फ्लूइड है उसमें इन्फेक्शन होता है तो उस कंडीशन में हमें पेरिटोनियम जो लेयर है जिसमें फ्लूइड का अक्यूमुलेशन है उसमें भी इन्फ्लामेशन या इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे।
साइन हमें क्या देखने को मिलेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप समझिए इस चीज को। फर्स्ट हमें मिलेगा पडल साइन। पडल साइन हमें मिलता है Mild कंडीशंस में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस याद रखिए Mild कंडीशन में हम पडल साइन देखते हैं। सेकंड है shifting dullness. मैंने बताया अगर जो मॉडरेट कंडीशन है या Grade 2 वाले जो पेशेंट थे उसमें हमें shifting dullness मिलेगी। जैसे ही व्यक्ति अपनी पोजीशन चेंज करता है, अपनी साइड चेंज करता है, वैसे ही जो dullness है वो जो, अ, जो fluid है वो दूसरी तरफ, अ, शिफ्ट होगा। और अगर हम इसे एग्जामिन करना चाहें तो उस कंडीशन में जब हम पर्कशन नोट्स देखते हैं तो वो डल मिलेंगे जैसे ही उसकी शिफ्टिंग होगी, ठीक है। तो ये हो गया shifting dullness. Fluid thrill मैं बता चुकी हूँ, सीवियर या Grade 3 कंडीशन में मिलेगा। इसमें एक वेव जनरेट होती है जब आप टैप या पुश करते हैं उस कंडीशन में, और वो आपको अपोजिट साइड ऑफ एब्डोमेन पे फील होती है। जैसा कि मैंने बताया, अब अपोजिट साइड पे हैंड लगाइए, दूसरी तरफ से टैप कीजिए, जो fluid की जो वेव्स है वो आपको इस हैंड में फील होगी, दैट इज fluid thrill या वेव fluid wave test, ठीक है। टेन्यूल साइन हमें देखने को मिलता है, ये हमें ये देखने को मिलेगा कि अम्बिलिकस अगर ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रही है, ठीक है, अगर अम्बिलिकस आपकी यहाँ देखिए, अगर आपकी जो ये अम्बिलिकस है अगर ये ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रही है तो वो ओवेरियन सिस्ट या पेल्विक स्वेलिंग हो सकती है। अगर आपकी जो अम्बिलिकस है वो नीचे की तरफ शिफ्ट हो रही है तो वो Ascites के कारण हो सकती है। ये आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि किस कारण से उसमें distension मिल रहा है। तो आप बेसिकली क्या कीजिए, सिंपली उसका एम्बिलिकस देखिए पेशेंट का, अगर एम्बिलिकस नॉर्मल पोजीशन से ऊपर जाता हुआ दिख रहा है तो इसका मतलब पेल्विक में कोई स्वेलिंग है इसलिए वो ऊपर गया है, और अगर एम्बिलिकस नीचे आ रहा है मतलब एब्डोमेन में कोई स्वेलिंग है इसलिए नीचे आ रहा है। तो इसमें बहुत ज़्यादा कुछ समझाने का नहीं है, जस्ट कॉमन सेंस है। स्माइलिंग हॉरिजॉन्टल एम्बिलिकस मिलेगी। देखो हमारा जो एम्बिलिकस होता है वो राउंड शेप में होता है इस तरीके से, अगर वो इस तरीके से हॉरिजॉन्टली ऐसा हो जाता है तो ऐसा लगता है जैसे स्माइल कर रहा हो। जैसे हम स्माइल करते हैं तो हमारा हॉरिजॉन्टली जो लिप का होता है वो बढ़ जाता है, उसी तरीके से स्माइलिंग हमें एम्बिलिकस देखने को मिलेगी किस कंडीशन में, Ascites की कंडीशन में। इसके अलावा हमें क्या साइंस देखने को मिल सकते हैं या किसकी वजह से, अ, जो साइन और symptoms है हम पढ़ चुके हैं। इसके अलावा कभी-कभी क्या होता है, कुछ ऐसी कंडीशंस होती है जिसमें हमें Ascites के साइंस जो होते हैं वो इन कारणों से भी प्रेजेंट हो सकता है। देखिए पोर्टल हाइपरटेंशन, पोर्टल हाइपरटेंशन अगर होगा तो वो Cirrhosis के कारण होगा या फाइब्रोसिस हो जाए लीवर में, या पोर्टल हाइपरटेंशन मैं पहले पढ़ा चुकी हूँ, अगर लीवर में या हिपैटिक डक्ट में कोई भी, अ, ब्लॉकेज हो जाए या सीबीडी में कोई भी ब्लॉकेज हो जाए, उस कारण से भी क्या होता है पोर्टल हाइपरटेंशन रहने के चांसेस बढ़ जाते हैं। पोर्टल हाइपरटेंशन में हमने वो भी पढ़ा था कि अगर पोर्टल हाइपरटेंशन होंगे तो ईसोफेजियल वेरिसेस होने के चांसेस होते हैं, Ascites होने के चांसेस होते हैं, स्प्लीनोमेगेली होने के चांसेस होते हैं। अगर पोर्टल हाइपरटेंशन ज़्यादा होगा तो हेमरॉइड्स पेशेंट्स को ज़्यादा होंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं पहले पढ़ा चुकी हूँ, आप मेरे प्रीवियस लेक्चर्स में देख सकते हैं। लेग स्वेलिंग मिलेगी, ब्रूजिंग मिलेगी, गायनेकोमेस्टिया मिल सकता है, हेमेटमेसिस मिल सकती है या मेंटल चेंज मिल सकता है एन्सेफेलोपैथी के कारण।
इन्वेस्टिगेशन में हम देखें तो कंप्लीट ब्लड काउंट हमें कराना है, बेसिक मेटाबॉलिक प्रोफाइल कराना है, जिससे बेसिक मेटाबॉलिक प्रोफाइल कराने से हमें क्या पता पड़ेगा कि हमारा लीवर प्रॉपरली फंक्शनिंग है या नहीं है। लीवर एंजाइम एंड कोगुलेशन की हम जांच कराएंगे। देखो हमें बेसिकली ब्लड के साथ साथ फ्लूइड और लीवर को प्रॉपर एग्जामिन करना है। लीवर को प्रॉपर एग्जामिन करना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि मैंने बताया 80% पेशेंट्स में जो Cirrhosis होता है वो 80% पेशेंट्स में जो Ascites होता है वो लीवर के प्रॉब्लम्स के कारण होता है। तो लीवर को हमें प्रॉपरली डायग्नोस करना प्रॉपर ज़रूरी है। डायग्नोस्टिक पैरासेंटेसिस होगा। एडिशनल टेस्ट में हम क्या करा सकते हैं, माइक्रोबायोलॉजिकल कल्चर करा सकते हैं, ग्राम स्टेन करा सकते हैं, साइटोपैथोलॉजी चेक कर सकते हैं उसका। इसके अलावा हमें सैक टेस्ट कराना है जिसमें सीरम Ascites एल्ब्यूमिन ग्रेडियंट हम चेक करते हैं कि जो हमने जो फ्लूइड लिया है उसमें एल्ब्यूमिन की मात्रा कितनी है, ठीक है। अगर ये हाई ग्रेडियंट में है तो may be due to portal hypertension हो सकता है, लो ग्रेडियंट है तो नॉन पोर्टल हाइपरटेंशन कॉज हो सकता है इसका। ultrasound कराएंगे, डॉपलर स्टडीज करा सकते हैं और अल्ट्रा एब्डोमिनल CT स्कैन करा सकते हैं। अगर मैं ओवरऑल बात करूँ तो अगर फ्लूइड की मात्रा बहुत ज़्यादा कम है उस कंडीशन में CT scan is very good option. CT scan में आपको प्रॉपर सब कुछ पता चलेगा। और अगर आपको फ्लूइड बेसिकली दिख रहा है, आप उसे प्रॉपर डायग्नोस कर पा रहे हैं, आप fluid thrill test कर पा रहे हैं, आप, अ, shifting dullness देख पा रहे हैं, उन सब कंडीशंस में हमें CT और ultrasound की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उस कंडीशन में आप बाकी examination करा के भी आगे प्रोसीड treatment के लिए कर सकते हैं। अब इन्वेस्टिगेशन जो है, आपको अगर फ्लूइड के लेवल पे मैं बताऊं कि कितने फ्लूइड के लेवल पे आपको कौन सा कराना चाहिए। अगर व्यक्ति को 80 ml तक फ्लूइड है तो आप CT स्कैन कराइए, 100 ml तक लग रहा है यूएसजी कराइए, 150 ml तक पडल साइन कराइए। पडल साइन देखिए, पडल साइन क्या होता है, ये आपको फर्स्ट में दिख रहा है। व्यक्ति को ऐसा लेटने को बोलेंगे तो यहाँ पे इस तरीके से एक, अ, थैली जैसे गुब्बारे में पानी डाल के हम उसे लटकाते हैं तो एक तरफ आ जाता है ना इस तरीके से, वैसे थैली जैसे नीचे की तरफ हो गई है, ऐसा आपको फील होगा, दैट इज पडल साइन, ठीक है। shifting dullness आपको पता है कब देखना है। हॉर्स, अ, शू डलनेस आपको मिलेगी इस तरीके से, ये हॉर्स शू हो गया ऐसे, यहाँ पे देखिए हॉर्स शू डलनेस, क्योंकि जो फ्लूइड है वो ग्रेविटी के कारण क्या होगा, नीचे की तरफ आएगा, तो ग्रेविटी के कारण नीचे की तरफ आएगा तो जहां फ्लूइड है वहां आपको डल साउंड आएगी, ठीक है। तो, अ, यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे हॉर्स शू की तरह दिखेगा और fluid thrill आप चेक कर सकते हैं। देखिए अभी आप बहुत लोग सोचेंगे कि अभी मैडम बता रही थी कि 2 लीटर से ज़्यादा है तो हमें fluid thrill करना है, यहाँ लिखा हुआ है मोर देन 3 लीटर है तो fluid thrill करना है। बहुत सारी बुक्स में अलग-अलग टेक्स्ट में अलग-अलग रेफरेंस है लीटर्स को लेकर के कि कितने लीटर पे हमें क्या करना है, ठीक है। तो आपको बेसिकली बस इतना याद रखिए कि हमें 2 लीटर से ऊपर हम fluid thrill method चेक कर सकते हैं।